नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो जरूर आप अपना नया मकान बनवाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो हमारी पूरी My Engineering Support की फैमिली की तरफ से आपको नया मकान बनाने के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। और बेसिकली दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको अपना नया मकान बनवाना है तो एक कॉन्ट्रैक्टर यानी कि ठेकेदार आपसे मकान बनाने के लिए कितना पैसा चार्ज करेगा, यानी कि एक ठेकेदार या कॉन्ट्रैक्टर को आपको मकान बनाने के लिए किस रेट में काम देना चाहिए। तो एक ठेकेदार आपसे नया मकान बनाने के लिए कितना पैसा लेगा, यह जानने के लिए आपको यह समझना जरूरी है कि आपका बिल्टअप एरिया कितना है, यानी कि जिस एरिया पर आपको मकान कंस्ट्रक्ट करना है वह एरिया कितना है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यह समझाता हूं कि आप अपने घर का कंस्ट्रक्शन एरिया यानी कि बिल्टअप एरिया कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो आइए देखते हैं।
सपोज कीजिए आपका एक कंस्ट्रक्शन एरिया है, उसका फ्रंट है 25 फीट और लेंथ है 40 फीट, यानी कि आपका प्लॉट साइज 25 बाई 40 फीट का है। तो एरिया पता करने के लिए हमें इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपका कंस्ट्रक्शन एरिया आ जाएगा 1000 स्क्वायर फीट। सिमिलरली अगर आपको दो फ्लोर बनाने हैं तो 1000 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि 2000 स्क्वायर फीट। अगर तीन फ्लोर बनाने हैं तो 1000 को 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि 3000 स्क्वायर फीट। तो अब तो आप समझ गए होंगे कि बिल्टअप एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि आज हम इस वीडियो में क्या-क्या चीजें कवर करने वाले हैं। जैसे नंबर वन, सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे घर का एस्टिमेटेड कॉस्ट हम कैसे निकालते हैं कि हमारा घर बनाने में कितना पैसा लगेगा। सेकंड, हम देखेंगे कि घर बनाने के लिए लेबर रेट क्या है, मींस आपको ठेकेदार को किस रेट में काम देना है। अगर लेबर रेट में काम देना है तो क्या रेट होंगे और अगर विद मेटल काम देना है तो क्या रेट रहेंगे। थर्ड, हम बात करेंगे कि आपको ठेकेदार का चुनाव कैसे करना है, ठेकेदार को काम देते हुए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। फोर्थ, हम देखेंगे कि ठेकेदार तय किए गए रेट में आपको क्या-क्या काम करके देने वाला है और किन किन कामों का आपको एक्स्ट्रा चार्ज करेगा, यानी कि किन किन कामों का आपको ठेकेदार को एक्स्ट्रा पैसा देना होगा। फिफ्थ, हम पेमेंट प्लान देखेंगे कि आपको ठेकेदार को पैसे कैसे कैसे और कब कब देने हैं। और लास्ट में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स भी दूंगा।
तो वीडियो को पूरा देखें ताकि ठेकेदार को काम देते हुए आपको किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी ना आए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि भले ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा और ज्यादा ही अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं ताकि यह जानकारी और लोगों तक भी पहुंच सके। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो number one, how to calculate estimated construction cost of a house. कि आप ये कैसे पता करें कि आपका घर बनाने में कितना पैसा लगेगा, एरिया और साइज कुछ भी हो। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये समझें कि बेसिकली तीन तरह की हाउस कंस्ट्रक्शन की जाती है।
Type A class house construction, type B class house construction और type C class house construction. जो टाइप ए क्लास की house construction होती है वह एकदम प्रीमियम टाइप house construction होती है। इसमें सभी ब्रांडेड मटेरियल्स यूज किए जाते हैं। इस टाइप की कंस्ट्रक्शन एकदम लग्जरी हाउसेज के लिए की जाती है। दूसरी है बी क्लास कंस्ट्रक्शन, जो जनरली हर आम आदमी बी क्लास कंस्ट्रक्शन ही करवाता है। और थर्ड है सी टाइप कंस्ट्रक्शन, जो लोड बेयरिंग कंस्ट्रक्शन की जाती है। इसमें कॉलम बीम वगैरह नहीं यूज किए जाते। इसमें टोटल घर का लोड ब्रिक्स वॉल पर ही रहता है।
तो मैं आपको इन तीनों टाइप की कंस्ट्रक्शन के लेबर रेट और विद मटेरियल रेट दोनों बता देता हूं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम लेबर रेट की बात करें, जिसमें टोटल मटेरियल जैसे cement, bricks, steel, aggregate, tiles, ये सब मटेरियल आपको ही परचेज करके लेबर ठेकेदार को देना होता है। लेबर ठेकेदार सिर्फ लेबर अरेंज करता है। तो अगर सबसे पहले हम लेबर ठेकेदार के रेट की बात करें तो इंडिया के अलग-अलग स्टेट के रेट कंपेयर करने और काफी लेबर ठेकेदारों से सलाह करने के बाद जो हमारा लेबर रेट निकल कर आया है वह
ए क्लास की कंस्ट्रक्शन के लिए 300 से 500 रुपए पर स्क्वायर फीट तक आया है। बी क्लास की कंस्ट्रक्शन के लिए आपके 200 से 250 रुपए पर स्क्वायर फीट तक रहेंगे और सी क्लास की कंस्ट्रक्शन के लिए 150 से 170 रुपए स्क्वायर फीट तक रहता है। तो अगर हम घर बनाने का लेबर रेट देखें और मान लो आपका टोटल कंस्ट्रक्शन एरिया 1000 स्क्वायर फीट है और बी क्लास की कंस्ट्रक्शन है, तो बी क्लास की कंस्ट्रक्शन का अगर मैं लेबर रेट देखूं तो ये होगा अप्रोक्स 2 से 2.5 लाख रुपए तक। यानी कि अगर हम बी क्लास की house construction का अगर मिनिमम रेट भी लेकर चलें तो 1000 स्क्वायर फीट House की कंस्ट्रक्शन में हमारा मिनिमम 2 लाख रुपए तक लेबर contractor को जाएगा। अगर हम 2 फ्लोर बनाएंगे तो 4 लाख और 3 फ्लोर का 6 लाख रुपए तक सिर्फ लेबर खर्चा होगा। ऐसे ही अगर मैं विद मटेरियल पर काम देने की बात करूं तो इसमें भी ए क्लास की कंस्ट्रक्शन का रेट है 1500 रुपए से 1800 रुपए स्क्वायर फीट तक। बी क्लास की कंस्ट्रक्शन का विद मटेरियल रेट है 1150 से 1400 रुपए पर स्क्वायर फीट तक और सी क्लास की कंस्ट्रक्शन का रेट है 850 से 1100 रुपए स्क्वायर फीट तक। तो बी क्लास की house construction का हमें रेट पड़ेगा 1000 स्क्वायर फीट के लिए लगभग 11.5 लाख रुपए से 14 लाख रुपए तक।
तो I hope कि अब आपको ये तो क्लियर हो गया होगा कि आज के समय में house construction के लिए लेबर रेट और विद मटेरियल रेट क्या चल रहे हैं, आपको किन रेट्स में contractor को काम देना है और कैसे आप अपने house construction की एक एस्टिमेटेड कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे। आइए अब मैं आपको बताता हूं कि इन रेट्स में चाहे आपको लेबर contractor पर काम देना हो या विद मटेरियल, contractor आपको क्या-क्या काम करके देगा और किन कामों के लिए वह आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करेगा, और इसके साथ-साथ वे कौन से कंस्ट्रक्शन टूल्स हैं जो contractor के स्कोप में रहेंगे और वह किन कंस्ट्रक्शन टूल्स को आपसे डिमांड करेगा। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको एक contractor को काम देते हुए किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे आप एक बेस्ट contractor सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। आइए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि चाहे हम लेबर कॉन्ट्रैक्ट पर काम दें या विद मटेरियल, इसमें क्या-क्या इंक्लूड रहता है, कौन-कौन से काम आपको contractor करके देता है।
सबसे पहला है एक्सकवेशन। contractor इस रेट में पहली बात तो आपको 5 फीट तक फुटिंग फाउंडेशन के लिए एक्सकवेशन करके देगा, इससे ज्यादा डेप्थ पर वो एक्स्ट्रा चार्ज लेगा।
Second, वो फाउंडेशन कंप्लीट करके देगा बिलो ग्राउंड लेवल चार फीट तक और अबव ग्राउंड लेवल तीन फीट तक with steel binding and concreting. तीसरा, वो आपको सभी फुटिंग, कॉलम, स्टेयर्स और स्लैब की रीइंफोर्समेंट कंप्लीट करके देगा। इन सभी की कंक्रीट करके देगा, चाहे वो प्लिंथ लेवल तक पीसीसी हो या स्लैब लेवल तक की कंक्रीटिंग। Contractor इस रेट में सभी स्ट्रक्चरल आइटम्स जैसे फुटिंग, बीम, कॉलम, स्लैब और स्टेयरकेस सभी की shuttering करेगा और जो भी इन सब में shuttering मटेरियल यूज होगा जैसे पलाई, बांस, बल्ली, वो सब भी Contractor का ही रहेगा, उसे वह आपको नहीं देना होगा। वो पूरे घर को brickwork करेगा, चाहे आपको नौ इंच brickwork कराना हो या चार इंच। एट्थ है Plastering वर्क, जिसमें पूरे घर का अंदर व बाहर का प्लास्टर इंक्लूड रहेगा। इसके साथ साथ सीलिंग प्लास्टर इंक्लूड रहेगा। इसका बहुत से Contractor एक्स्ट्रा अलग से चार्ज करते हैं, तो ये पहले ही तय करके एग्रीमेंट में लिखवा ले कि सीलिंग का प्लास्टर भी इसी रेट में इंक्लूड होगा। नाइन्थ है scaffolding, जिसे भाड़ा भी बोला जाता है, जो brickwork, plaster और पेंट वर्क के लिए यूज की जाती है, वो भी Contractor ही फिक्स करता है और उसी के स्कोप में रहती है। टेंथ है टाइल या मार्बल लगवाई। आपको अपने घर के फ्लोर में जो भी लगवाना हो, टाइल्स या मार्बल, Contractor इसी रेट में पूरे घर की फ्लोरिंग करके देगा। पर हां, अगर आप बाथरूम, टॉयलेट या किचन की दीवार पर टाइल्स लगवाने वाले हो तो कुछ Contractor इसका अलग चार्ज करते हैं और कुछ इसी रेट में करके दे देते हैं। तो ये भी आप Contractor से रेट फिक्स करते हुए जरूर तय कर लें और एग्रीमेंट में लिखवा लें। इसके बाद Contractor इसी रेट में आपको प्लास्टर का एक सिंपल एलिवेशन बनाकर देगा। पर अगर आपको एलिवेशन पर टाइल्स वगैरह लगानी है या कुछ कॉम्प्लिकेटेड डिजाइन बनवाना है तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा, पर सिंपल प्लास्टर एलिवेशन इसी रेट में इंक्लूड रहता है। अब जो मैं चार काम बता रहा हूं, ये कुछ Contractor तो इसी रेट में कर देते हैं और कुछ इन कामों का एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं। जैसे नंबर वन, किचन में स्लैब इंस्टॉलेशन, स्लैब पर ग्रेनाइट वगैरह लगाना और कोटा स्टोन वगैरह से पार्टीशन वगैरह बनाकर देना, तो ये पहले ही आपको तय करना होगा Contractor Rate फिक्स करते हुए। सेकंड, बहुत से Contractor इस रेट में पैरापेट वॉल बनाकर नहीं देते, जो ऊपर छत पर चारों तरफ बनाई जाती है तीन फीट की हाइट तक। ये भी आप रेट फिक्स करते हुए पहले डिसाइड करेंगे कि वह बनाकर देगा या नहीं। तीसरा, वो आपको ओवरहेड वाटर टैंक और बाहर सेप्टिक टैंक बनाने में भी प्रॉब्लम करते हैं, ये भी आप पहले ही रेट तय करते हुए फिक्स कर लें। और चौथा, कुछ Contractor इसी रेट में डोर और विंडो फ्रेम भी फिक्स कर देते हैं पर कुछ नहीं करते, तो ये भी आपको पहले ही तय कर लेना है। तो इन सभी कामों का एक एग्रीमेंट आपको पहले ही बनवा लेना है कि जो हमारा रेट है उसी रेट में ये सभी काम आपको करके देने होंगे। आइए अब हम डिस्कस करते हैं कि इस रेट में क्या-क्या काम आपके इंक्लूड नहीं होते, जिनके आपको अलग से एक्स्ट्रा चार्ज देना होते हैं। सबसे पहली बात तो जो आप अपने मकान का प्लान यानी कि नक्शा टू डी थ्री डी design बनवाओगे वो आपको अलग से बनवाना होगा, जिसका रेट अप्रोक्स चार से छह रुपए पर स्क्वायर फीट तक पड़ जाता है। सेकंड, प्लिंथ लेवल पर जो अर्थ फिलिंग मींस मिट्टी भरवाई जाती है वो भी आपको Contractor नहीं करके देता, ये भी आपको खुद से करवानी पड़ती है। थर्ड, बहुत से Contractor इसी रेट में आपको सात फीट हाइट तक जो बाथरूम, टॉयलेट या किचन में आप दीवार पर टाइल लगवाएंगे वो नहीं लगा कर देते, ये आपको पहले ही तय करना होता है। चौथा, इस रेट में Contractor आपको किसी भी तरह का किचन, टॉयलेट या बाथरूम में होने वाला प्लम्बिंग वर्क नहीं करके देगा।
पांचवा, वह आपको इलेक्ट्रिकल वर्क फिटिंग भी नहीं करके देगा। छठा, वह इस रेट में आपकी स्टेयर्स और बालकनी की रेलिंग और मेन गेट फिक्स नहीं करके देगा। सातवां, वह आपके घर में व्हाइट वॉश नहीं करके देगा, जैसे पुट्टी या POP work, paint polish work भी नहीं करके देगा। इसमें वह आपको किसी भी तरह का वुड वर्क जैसे दरवाजे, खिड़कियां, चौखट, फर्नीचर और वार्डरोब्स का किसी भी तरह का काम नहीं करके देगा। मॉडुलर किचन भी बनाकर नहीं देगा। इसमें वह आपको किचन स्लैब इंस्टॉलेशन और पार्टीशन वॉल भी नहीं बनाकर देता। कुछ कॉन्ट्रैक्टर बना भी देते हैं, इसीलिए ये आपको पहले ही तय कर लेना है। कुछ कॉन्ट्रैक्टर आपको तीन फीट हाइट तक जो छत पर पैरापेट वॉल बनती है वो भी बनाकर नहीं देते, तो ये भी आप पहले ही तय कर लें। इसमें वो आपको ओवरहेड वाटर टैंक और सेप्टिक टैंक भी नहीं बनाकर देगा। किसी भी तरह की कैंटिलीवर और एलिवेटेड स्लैब नहीं बनाएगा, इसके लिए भी आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना होगा। मेन गेट का रैम्प बनाकर नहीं देगा। किसी भी तरह के टर्माइट रेजिस्टेंट और वाटर प्रूफिंग और डैम्प प्रूफिंग के लिए भी आपको एक्स्ट्रा पैसे देने होंगे। और इस रेट में किसी भी तरह का फॉल सीलिंग वर्क भी वो आपको नहीं करके देगा। तो इन सभी कामों के लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज देने पड़ते हैं। पर इनमें से कुछ काम ऐसे हैं जैसे बाथरूम किचन की दीवार पर tiles, parapet walls, door window frame fixing, main gate ramp construction और water and septic tank construction वगैरह। ये कुछ ऐसे काम हैं जो बहुत से कॉन्ट्रैक्टर तो सेम रेट में कर देते हैं और बहुत से कॉन्ट्रैक्टर नहीं करके देते, एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं। तो इनमें से तय किए गए रेट में कॉन्ट्रैक्टर आपको क्या क्या काम करके देगा और क्या नहीं करके देगा, ये आपको पहले ही उसे कन्विंस करके फिक्स करवाने पड़ते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें कॉन्ट्रैक्ट का रेट डिसाइड करते हुए। तो ये तो थे वे काम जो इस रेट में इंक्लूड और एक्सक्लूड रहते हैं। आइए अब मैं आपको ये भी बता दूं कि इस रेट में मटेरियल्स यानी कि जो कंस्ट्रक्शन टूल्स रहते हैं वो क्या क्या इंक्लूड रहते हैं जो कॉन्ट्रैक्टर के स्कोप में रहते हैं। इन सभी मेटेरियल का कॉन्ट्रैक्टर आपसे एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करेगा। ये सभी मेटेरियल कॉन्ट्रैक्टर के पास ऑलरेडी रहते हैं। जैसे पहला तो सभी बेसिक कंस्ट्रक्शन टूल्स जैसे छैनी, हथौड़ा, फावड़ा, गैंती, परात, कुदाल, बेलचा, टेप, रस्सी, करनी, फंटी, तसला, सब्बल और सीढ़ी वगैरह, ये सभी मटेरियल्स कॉन्ट्रैक्टर ही अरेंज करेगा, आपको अरेंज नहीं करने होते। नंबर टू, कंक्रीट मिक्सचर जो कंक्रीट बनाने के लिए यूज होता है, ये भी कॉन्ट्रैक्टर ही लेकर आता है। नंबर थ्री, हर तरह का shuttering मटेरियल जैसे column shuttering, slab shuttering plate, चाहे वो वुड की हो या स्टील की, हर तरह का टिम्बर मटेरियल जैसे बैम्बूज और बल्ली वगैरह, ये भी टोटल मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर को ही लाना होता है। नंबर फोर, प्लेट कॉम्पैक्टर और कंक्रीट वाइब्रेटर, ये भी कॉन्ट्रैक्टर को ही देना होता है। व्हील बैरो जो कंक्रीट वगैरह को शिफ्ट करने के लिए या कंस्ट्रक्शन मटेरियल को शिफ्ट करने के लिए यूज किए जाते हैं, ये भी कॉन्ट्रैक्टर लाएगा। और नंबर सिक्स, हर तरह का ग्राइंडर, टाइल कटर मशीन और फ्लोर पॉलिशिंग मशीन भी कॉन्ट्रैक्टर के स्कोप में रहती है। ऊपर बताए गए सभी मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर ही लेकर आता है, बस आपको उसे बिजली, पानी और क्यूरिंग के लिए एक लड़का देना होता है, ये आपके स्कोप में रहता है। तो फ्रेंड्स, ये सभी मटेरियल और वर्क है जो इसी रेट में इंक्लूड और एक्सक्लूड होते हैं। वीडियो काफी लंबी हो गई है, पर फ्रेंड्स पूरी जानकारी के लिए समय तो देना ही पड़ेगा। मैं चाहता हूं कि आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन न रहे, सब क्लियर हो जाए एक ही वीडियो में। तो आइए अब मैं आपको बताता हूं कि किसी भी ठेकेदार को चूज करते हुए मींस काम देते हुए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, ध्यान से देखना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, किसी भी ठेकेदार को काम देते हुए मेनली दो चीजें आपको जरूर करनी है। पहली तो ठेकेदार से यह जरूर क्लियर करें कि वह आपको मकान कितने टाइम में कंप्लीट करके देगा, क्योंकि जितना टाइम आपका कंस्ट्रक्शन में बढ़ता है उतनी आपकी Construction Cost बढ़ती चली जाती है। और दूसरी बात कि कभी भी एक्सपीरियंस ठेकेदार को ही काम दे और उसकी पुरानी साइट पर जरूर विजिट करें, जिससे आपको उसकी काम करने की क्वालिटी और फिनिशिंग का पता चल जाएगा। और हो सके तो पुराने होम ओनर से भी जरूर संपर्क करें और उनसे उस Contractor के बारे में फीडबैक लेने की कोशिश करें, ताकि पता चल सके कि यह ठेकेदार किस क्वालिटी का मटेरियल यूज करता है और कितने टाइम में कंस्ट्रक्शन पूरी करके देता है। तो मेनली इन दो बातों का आपको हमेशा ध्यान रखना है किसी भी ठेकेदार को काम देते समय। और अब हम बात करेंगे कि पेमेंट प्लान आपको कैसे कैसे बनाना है, कि आप ठेकेदार को पेमेंट कैसे कैसे करेंगे। ये पेमेंट प्लान भी आपको पहले ही बना लेना है और एग्रीमेंट में लिखवा देना चाहिए। जैसे एग्रीमेंट के साइन होने पर यानी कि एक्सेप्टेंस पर 10% पेमेंट दे दी जाएगी, कॉलम रीइंफोर्समेंट कंप्लीट होने पर 20% पेमेंट दी जाएगी, प्लिंथ लेवल यानी कि डीपीसी लेवल तक कंप्लीट होने पर 25% पेमेंट दे दी जाएगी, कॉलम कास्टिंग के बाद 35% पेमेंट दी जाएगी, brickwork कंप्लीट होने पर 45% पेमेंट दी जाएगी, स्लैब कास्टिंग के लिए रेडी होने पर 50% पेमेंट दी जाएगी, स्लैब कास्टिंग कंप्लीट होने के बाद 60% पेमेंट दी जाएगी, प्लास्टर कंप्लीट होने के बाद 70% पेमेंट दी जाएगी, फ्लोरिंग कंप्लीट होने के बाद 80% पेमेंट दी जाएगी, पैरापेट वॉल कंप्लीट होने पर 85% पेमेंट दी जाएगी और किचन स्लैब पार्टीशन का काम होने पर 100% पेमेंट कर दी जाएगी। ये पेमेंट शेड्यूल आप तय किए गए टोटल वर्क के बेसिस पर अपने हिसाब से भी बना सकते हो, मगर आपको ये पेमेंट प्लान जरूर बनाना है। और लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स। पहली बात कि Contractor का काम और रेट डिसाइड करते हुए यह ध्यान रखना है कि कोई भी आइटम छूट ना जाए, आपको हर आइटम इंक्लूड कराना है और एग्रीमेंट जरूर बनवाएं जिसमें सभी मटेरियल स्पेसिफिकेशन जरूर लिखवानी है। जैसे टाइल्स किस कंपनी की यूज होगी, किस रेट तक की यूज होगी, प्लम्बिंग फिटिंग जीआई की रहेगी या सीपीवीसी की, और फ्रंट एलिवेशन में टाइल लगाएगा या आपको प्लास्टर करके देगा वगैरह वगैरह। अगर आप विद मेटल काम दो तो मेटल सिलेक्शन में आपको बहुत केयरफुल रहना होता है। बेहतर रहेगा कि आप किसी एक्सपर्ट की सलाह लेकर ही एग्रीमेंट बनवाएं किसी भी Contractor को विद मेटल काम देने से पहले। और काम देने से पहले मेटल का ब्रांड और मिनिमम प्राइस वैल्यू भी डिफाइन कर लेनी चाहिए। सेकंड, ठेकेदार से पहले ही पूछकर एग्रीमेंट में लिखवा दे कि वह घर कितने टाइम में कंप्लीट करके देगा और नहीं किया तो वह क्या जुर्माना देगा। थर्ड, ठेकेदार से यह भी पहले ही फिक्स कर ले कि वह क्या क्या कंस्ट्रक्शन मशीनरी और टूल्स देगा और कौन कौन सी चीजें उसके अंडर नहीं होंगी और एग्रीमेंट में मेंशन करवा दे। नंबर फोर, एक्स्ट्रा काम जो भी ठेकेदार करेगा जो इस रेट में इंक्लूड नहीं है उस एक्स्ट्रा काम के रेट भी पहले ही तय करके एग्रीमेंट में लिखवा ले, नहीं तो बाद में परेशानी होती है। और नंबर फाइव, के रेट के अकॉर्डिंग वो क्या क्या काम करके देगा ये भी डेफिनेटली पहले ही तय कर ले।
ओके फ्रेंड्स, तो ये थी House Construction से रिलेटेड कुछ जरूरी बातें। मैं आशा करता हूं कि ये जानकारी आप लोगों के लिए जरूर यूजफुल रहेगी और आपको अपना घर बनाने में कुछ ना कुछ मदद जरूर करेगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना ना भूलिएगा और अगर ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं ताकि यह जानकारी और लोगों के भी काम आ सके। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें डायरेक्ट मैसेज करें हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमारा नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, आपको रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। और अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली हमें कमेंट करें,
अगर आपका कमेंट यूजफुल हुआ तो मैं उसे पिन करके ऊपर कर दूंगा ताकि और लोगों को भी इसका फायदा मिल सके। ओके फ्रेंड्स, तो वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया guys. So see you in the next video lecture guys. Thanks for watching and have a nice day.